Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन मैथ का एक्सरसाइज सिक्स एफ का फाइव नंबर क्वेश्चन। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने फोर तक पूरा कंप्लीट देखा था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। और ये सिक्स का एफ चैप्टर आज पूरा कंप्लीट किया जाएगा, तो वीडियो पर आप लोग लास्ट तक बने रहिए। तो फाइव क्वेश्चन दिया है, देखिए, संजय साइकिल द्वारा 10 किमी प्रति घंटा की चाल से कार्यालय 6 मिनट विलंब से पहुंचा। यदि वह अपनी चाल 2 किमी प्रति घंटा बढ़ा देता तो वह 6 मिनट पहले पहुंच जाता है। उसके घर से कार्यालय की दूरी ज्ञात कीजिए। संजय के घर से कार्यालय की दूरी पूछ रहा है, तो हम लोग यही मान लेंगे, माना संजय के घर से कार्यालय की दूरी बराबर एक्स किलोमीटर। हम लोगों ने मान लिया, देखिए किलोमीटर प्रति घंटा में दिया तो हमने किलोमीटर मान लिया कि संजय के घर से कार्यालय की दूरी एक्स किमी, दूरी हमने मान लिया, चाल दे दिया, तो हम लोग सबसे पहले क्या निकाल सकते हैं, समय निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे 10 किमी प्रति घंटा की चाल से लगा समय बराबर, देखिए 10 किमी प्रति घंटा की चाल से जब जा रहा है तो समय क्या होगा, समय का फार्मूला हमने बताया था आप लोगों को, दूरी बटे चाल। समय बराबर फार्मूला लगाएंगे दूरी बटे चाल। तो देखिए दूरी कितना है, दूरी हमने x मान लिया है, तो x बटे चाल देखिए वही है 10 किमी प्रति घंटा, तो x बटे 10 लिखेंगे, समय है तो घंटा यहां लिख लेंगे। अब देखिए ये 10 किमी प्रति घंटा की चाल से इतना समय लगा। अब आगे क्वेश्चन में क्या कहना है, अभी और कुछ प्रश्नानुसार में बनाएंगे, जब प्रश्न के अनुसार तो 6 मिनट पहले वाला बनाएंगे। आगे देखिए कह रहा है यदि वह अपनी चाल 2 किमी प्रति घंटा बढ़ा देता है, देखिए 10 किमी प्रति घंटा की चाल से चल रहा है और 2 किमी प्रति घंटा बढ़ा देगा तो चाल कितना हुआ, 10 किमी है और 2 बढ़ा देगा तो हो जाएगा कितना, 12 किलोमीटर प्रति घंटा। तो लिखेंगे 12 किमी प्रति घंटा की चाल से लगा समय बराबर। देखिए 12 किमी प्रति घंटा अब चाल हो जाएगा, क्योंकि 10 पहले था और दो बढ़ा लेगा, तब देखिए समय क्या होगा उसका, दूरी बटे चाल, तब भी फार्मूला लिखेंगे। तो दूरी देखिए वही है, हमने x माना है तो दूरी x ही रहेगा अपान, और चाल कितना है, चाल बढ़ के 12 हो चुका है, तो 12 यहाँ घंटा लिख लेंगे क्योंकि ये समय हम लिख रहे हैं। तो देखिए जब 10 किमी प्रति घंटा के चाल से जाएगा तो इतना समय लगेगा, और 12 किमी प्रति घंटा की चाल से जाएगा तो इतना समय लगेगा। अब हम लोग लिखते हैं प्रश्न के अनुसार, देखिए इसके दोनों समय का अंतर कितना हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। अगर मान लीजिए वो छह मिनट पहले पहुंचता है, इतना किमी प्रति घंटा की चाल से चलता तो, और 12 किमी प्रति घंटा की चाल से चलता तो छह मिनट, देखिए वहां बाद में दिया छह मिनट बाद विलंब से पहुंचता, मीन्स बाद में पहुंचता, और अगर 12 किमी प्रति घंटा की चाल से जाएगा तो कितना पहुंचेगा, छह मिनट पहले। तो दोनों अंतर कितना हो रहा है, अंतर दोनों में देखिए यहाँ समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए अगर वो उसको पहुंचना है 9 बजे, अगर मान लीजिए ये एग्जाम्पल के तौर पर अगर 9 बजे पहुंचना है तो 6 मिनट विलंब से, 6 मिनट देर से पहुंचेगा, मीन्स कितने पर पहुंचेगा, नौ बज के छह मिनट पर पहुंचेगा। और मान लीजिए अगर ये चाल बढ़ जाता है 2 किलोमीटर, यानी कि 12 किमी प्रति घंटा से पहुंचता है तो 6 मिनट पहले पहुंचता है, यानी कि अगर पहुंचना था अब 9 बजे उसको तो कब पहुंच रहा है, 6 मिनट पहले, यानी कि आठ बज के चौवन मिनट पर पहुंच रहा है वो, आठ बज के चौवन मिनट। तो दोनों समय में अंतर देखिए कितना हो रहा है, यहाँ छह मिनट पहले, यहाँ छह मिनट बाद, तो छह मिनट ये, छह मिनट ये, अंतर हो रहा है दोनों समय का 12 मिनट। ध्यान देंगे, यहाँ छह मिनट पहले, यहाँ छह मिनट बाद, दोनों समय का अंतर कितने का हो रहा है, विलंब और देर में 12 मिनट का। और यहाँ भी दोनों समय है तो दोनों समय का अंतर कितना हो रहा है, 12 मिनट का। तो वही प्रश्न अनुसार में हम लोग लिखेंगे। एक समय है देखिए एक्स बटे दस, ये लगा समय है, और एक समय है एक्स बटे बारह, दोनों समय का अंतर बराबर कितने का अंतर हो रहा है, बारह मिनट का। देखिए छह मिनट ये पहले, छह मिनट बाद, तो छह छह बारह मिनट का, तो बारह मिनट का हो रहा है। हम लोग इस ये सब जब घंटा में है तो इसको घंटा में बदल लेंगे, तो बारह बटे साठ कर लेंगे, जब साठ से भाग करेंगे तो ये घंटा हो जाएगा। तो इस तरह से ये प्रश्नानुसार आप लोग बनाएंगे, प्रश्न के अनुसार, और इसी को सॉल्व कर लेंगे।
अब देखिए यहाँ सॉल्व करने के लिए हम लोग एलसीएम लेते हैं, दस और बारह का एलसीएम लेंगे तो साठ ही हो जाएगा। दस से साठ में भाग करेंगे छह बार में जाएगा, छह का एक्स में गुणा होगा, फिर माइनस बारह से साठ में भाग करेंगे पांच बार में जाएगा, पांच का एक्स में गुणा होगा और इक्वल यहाँ हो जाएगा बारह बटे साठ। अब देखिए फिर से क्या लिखेंगे, छह एक्स में से पांच एक्स घटाएंगे तो एक एक्स होगा और नीचे से हमने बताया था दोनों बराबर संख्या होगा, दोनों साइड में पूरे पूरे के बटे तो काट लेंगे, तो यहाँ बच गया एक्स, एक्स इक्वल हो गया बारह। तो हमको क्या बताना था, ये उसके घर से कार्यालय की दूरी, तो कार्यालय की दूरी हमने एक्स की में माना था, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा लिखेंगे, इसलिए संजय के घर से कार्यालय की दूरी बराबर एक्स बारह आया तो बारह किमी, यही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह सॉल्व करना। हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ सिक्स नंबर क्वेश्चन दिया, हामिद के घर से डेविड का घर उन्नीस किमी दूर है, प्रातः नौ बजे वे एक दूसरे के घर के लिए साइकिल द्वारा प्रस्थान करते हैं। यदि हामिद की चाल नौ किमी प्रति घंटा और डेविड की चाल दस किमी प्रति घंटा हो तो वे दोनों हामिद के घर से कितनी दूरी पर तथा कब मिलेंगे। कह रहा पहले यहाँ समझ लीजिए कि हामिद और डेविड के घर के बीच की दूरी उन्नीस किमी है। यहाँ पहले समझते हैं, फिगर नहीं बनाना है, केवल समझेंगे आप लोग। मान लीजिए ये हामिद का घर है, हामिद का घर है और ये डेविड का घर है, दोनों के बीच का अंतर कितना है, उन्नीस किलोमीटर है। यहां से यहां तक की दूरी कितना है, उन्नीस किलोमीटर, ध्यान देंगे। तो पूछ क्या रहा है और किसका चाल, हामिद की चाल कह रहा है नौ किलोमीटर प्रति घंटा। हामिद का चाल है नौ किमी प्रति घंटा और इस डेविड की चाल है दस किमी प्रति घंटा। प्रति घंटा। तो दोनों क्या कर रहे हैं, ये इस दोनों अपने घर से निकले हैं एक दूसरे के घर जाने के लिए। ये इधर जा रहा है और ये इधर से जा रहा है, दोनों।
तो यही देखिए क्वेश्चन में क्या करा, प्रातः नौ बजे वे एक दूसरे के घर के लिए साइकिल द्वारा निकलते हैं। ये उसके घर जाने के लिए, ये इसके घर जाने के लिए, दोनों नौ बजे निकलते हैं। दोनों का चाल देखिए इतना है। कह रहा है यदि हामिद की चाल नौ किमी और डेविड की चाल दस किमी प्रति घंटा हो तो वे दोनों हामिद के घर से कितनी दूरी पर तथा कब मिलेंगे। कह रहा है कि हामिद के घर से अब कितनी दूरी पर दोनों मिलेंगे तथा कब मिलेंगे। तो वही हम लोग मान लेते हैं, माना हामिद के घर से कब मिलेंगे। पहले पूछ रहा है कि कितनी दूरी पर मिलेंगे, तो हम लोग मान लेंगे माना हामिद की घर से एक्स किमी दूरी पर मिलेंगे। हमने मान लिया कि हामिद के घर से चलने के बाद से एक्स किलोमीटर की दूरी पर वो दोनों मिलेंगे। तो मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक का दूरी अगर एक्स हो गया, मान लीजिए यहाँ कहीं मिल जाते हैं दोनों, तो यहाँ से यहाँ तक अगर एक्स किमी की दूरी पर जब मिलते हैं तो यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी कितना होगा। मान लीजिए टोटल दूरी 19 है, 19 में से ये हामिद एक्स चला तो ये कितना चलेगा, तो 19 में से एक्स को घटाएंगे, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी होगा 19 माइनस एक्स होगा। ध्यान दीजिएगा, टोटल दूरी 19 है, अगर 19 में से मान लीजिए ये 9 किलोमीटर चलता है, ये 8 किलोमीटर, मान लीजिए 19 में से ये 8 किलोमीटर चलता है तो ये कितना चलेगा, 19 में से 8 घटाएंगे तभी पता चलेगा। ये नौ, ये 8 घंटा अगर 19 में से चले तो ये 11 घंटा चलेगा, 19 में से 8 को घटाएंगे। उसी तरह से मान लीजिए ये एक्स दूरी चला तो 19 में से एक्स को घटाएंगे तो डेविड का पता होगा दूरी। तो देखिए हमने मान लिया हामिद के घर से एक्स किमी दूरी पर मिलेंगे। अब हम लोग निकालेंगे क्या, देखिए ये दूरी दे दिया है इसका और इसका दूरी यहाँ दे दिया और चाल भी दिया, तो हम लोग समय निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे हामिद द्वारा एक्स किमी चलने में लगा समय बराबर फार्मूला वही लिखेंगे, दूरी बटे चाल। तो दूरी देखिए कितना है, हामिद मान लीजिए एक्स चला है तो दूरी एक्स बटे चाल कितना है, हामिद का चाल है 9 किमी प्रति घंटा, तो एक्स बटे 9 होगा। समय को लिखेंगे घंटा में। अब देखिए हामिद द्वारा एक्स किमी चलने में लगा समय, अब डेविड द्वारा उन्नीस माइनस एक्स चला है तो उसमें कितना समय लगेगा, तो लिखेंगे डेविड द्वारा 19 माइनस एक्स किमी चलने में लगा समय बराबर, यहाँ भी फार्मूला लिखेंगे दूरी बटे चाल। तो दूरी देखिए कितना चला है डेविड, 19 माइनस एक्स दूरी चला है और अपान चाल है उसका कितना 10। ये समय हम लोग लिख रहे हैं तो घंटा में लिखेंगे। तो देखिए इसके द्वारा चला गया समय हमने निकाल लिया और इसके द्वारा चला गया समय हमने निकाल लिया। अब देखिए प्रश्न के अनुसार क्या लिखेंगे, दोनों देखिए एक ही समय पर चले हैं 9 बजे, यानी कि दोनों के समय का अंतर कितना होगा। अंतर दोनों के समय का नहीं है क्योंकि दोनों 9 बजे चले हैं तो अंतर जीरो है, तो यानी कि दोनों के समय का अंतर क्या होगा। प्रश्न के अनुसार जब लिखेंगे एक्स बटे नौ माइनस उन्नीस माइनस एक्स बटे दस बराबर जीरो। क्यों? दोनों का समय ये है, इसमें से हमने इसको घटाया है, यानी कि दोनों के समय का अंतर हमने किया तो अंतर कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि दोनों नौ ही बजे चले हैं क्वेश्चन में दिया है, इसलिए अंतर जीरो है। अब हम लोग यहां से सॉल्व करते हैं, नौ और दस का लॉसा लेंगे तो नब्बे, नौ से भाग करेंगे नब्बे में तो दस बार में जाएगा, दस का एक्स में गुणा करेंगे तो दस एक्स माइनस दस से नब्बे में भाग करेंगे नौ बार में जाएगा, नौ का इस दोनों में गुणा होगा, ध्यान दीजिएगा, तो नौ का उन्नीस में जब गुणा करेंगे तो एक सौ इकहत्तर होगा और यहाँ देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और दस से नब्बे में भाग करेंगे तो नौ बार में गया है, नौ का उन्नीस में भी गुणा हुआ और नौ का एक्स में भी गुणा होगा, और यहाँ माइनस नहीं लिखेंगे, देखिए इस माइनस का इसमें भी गुणा होता है तो माइनस प्लस माइनस और इस माइनस माइनस का गुणा इसमें प्लस बराबर जीरो। अब देखिए नब्बे इधर भाग में उधर भेजेंगे तो गुणा करेगा और दस एक्स और नौ एक्स दोनों जोड़ सकते हैं तो हो जाएगा उन्नीस एक्स माइनस एक सौ इकहत्तर बराबर, ये जीरो इधर पहले से था और गुणे नब्बे भाग कर रहा था, इधर आएगा तो गुणा करेगा। जीरो में किसी भी संख्या का जब गुणा करते हैं तो जीरो हो जाता है, तो यहां लिखेंगे उन्नीस एक्स माइनस एक सौ इकहत्तर बराबर जीरो। हम लोग यहां लिखते हैं तो देखिए अचर को हम लोग पक्षांतर करेंगे, उन्नीस एक्स इक्वल माइनस एक सौ इकहत्तर जब उधर बराबर के भेजेंगे तो प्लस में होगा, ज़ीरो का मतलब कुछ नहीं, उन्नीस को भी उधर भेज लेंगे। तो x equal हो जाएगा एक सौ इकहत्तर बटे उन्नीस, उन्नीस से जब भाग करेंगे इसमें तो x equal हो जाएगा नौ। तो यही पूछा था, देखिए दोनों हामिद के घर से कितनी दूरी पर तथा कब मिलेंगे, तो हामिद के घर से x किमी दूरी पर x आया नौ। तो हम लोग आंसर क्या लिखेंगे, इसलिए हामिद के घर से नौ किमी दूरी पर मिलेंगे। हामिद के घर से नौ किमी की दूरी पर मिलेंगे तथा कब मिलेंगे ये भी पूछ रहा है। तो देखिए ये चला है कितना, x का मतलब चला है नौ किलोमीटर, और ये कितना चला है, नौ बजे से ही चला है, ये चला है दस किलोमीटर, यानी कि नौ किलोमीटर और दस किलोमीटर। और प्रति घंटा यहाँ दिया, देखिए प्रति घंटा मीन्स एक घंटे में, एक घंटे में ये कितना चला है नौ किलोमीटर, और ये कितना चला है उन्नीस में से जब नौ को घटाएँगे तो दस होगा, तो एक घंटा में ये भी, एक घंटा में ये भी, यानी कि एक घंटा में मिल रहे हैं दोनों। तो नौ बजे चले हैं तो दोनों कब मिलेंगे, दस बजे, तो लिखेंगे तथा दस बजे मिलेंगे। नौ घंटे बाद नौ किमी दूरी पर तथा दस बजे मिलेंगे, क्योंकि प्रति घंटा में यहाँ चाल दिया है, मीन्स एक घंटा का ही, एक घंटे में इतना गया है और वो भी एक घंटे में, तो नौ बजे चले हैं तो दस बजे मिलेंगे। अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, सरकार द्वारा अनाथालय के बच्चों को पुष्टाहार देने के लिए 200 ग्राम दलिया प्रति बच्चे की दर से वितरित किया गया। यदि कुल 20 किलोग्राम दलिया वितरित हुआ हो तो बच्चों की संख्या कितनी थी? ये कह रहा बच्चों को पुष्टाहार देने के 200 ग्राम दलिया प्रति बच्चे की, प्रति बच्चे मीन्स होता है एक बच्चे को, एक बच्चे को 200 ग्राम दलिया दिया गया। तो यहाँ लिखेंगे एक बच्चे को दिया गया दलिया बराबर 200 ग्राम। एक बच्चे को देखिए दिया गया है दलिया 200 ग्राम, तो पूछ रहा है कि, कि कुल 20 किलोग्राम दलिया दिया गया तो कितने बच्चों को दिया गया। तो क्या करेंगे, मान सकते हैं इसको, देखिए कुल कितने बच्चों को दिया गया पूछ रहा है, तो हम लोग मान लेंगे, माना दलिया कुल एक्स बच्चों को दिया गया। हम लोगों ने मान लिया क्या, दलिया कुल एक्स बच्चों को दिया गया। तो हम हम लोग प्रश्न के अनुसार कैसे लिखेंगे, देखिए लिखेंगे एक्स इक्वल एक्स बच्चों को दिया गया दलिया कुल एक्स बच्चों को दिया गया, तो हम लोग एक्स बराबर लिखेंगे क्या, देखिए 201 बच्चे को दिया जा रहा है और 20 किलोग्राम दिया गया है, तो 20 किलोग्राम है और ये ग्राम है, तो किलोग्राम को भी हम लोग ग्राम में बदल लेंगे। तो 20 गुणे 1000 ये हो जाएगा ग्राम। 20 किलोग्राम दलिया है तो 20 किलोग्राम में 1000 से गुणा करेंगे तो ग्राम में बदल जाएगा, और बटे इसमें भाग कर देंगे किससे, बच, एक बच्चे को दिया गया दलिया 200 ग्राम से, 200 से हम लोग भाग कर देंगे। तो देखिए यहाँ 20 में हमने 1000 से गुणा किया, ग्राम में बदल लिया, 20 किलोग्राम था तो, और 20 किलोग्राम कितने लोगों को दिया जाएगा, जब 200 ग्राम एक बच्चे को दिया जा रहा है तो 200 से इसमें भाग कर लेंगे, 200 से भाग कर लेंगे स्कूल वाले में, तो हमको निकल जाएगा कितने बच्चों को दिया जा रहा है। तो, तो लिखते हैं एक्स इक्वल, देखिए सॉल्व करना है, ऊपर नीचे गुणा में संख्या है, भाग में है, तो जीरो से दो जीरो काटेंगे, 20 का 10 में जब गुणा करेंगे, और यहाँ देखिए 2 से भी इसको काट सकते हैं एक बार में, और यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो ऐसे लिख लेंगे, दो से मीन्स दस बार में ये कट गया बीस, यहाँ बचा दस, यहाँ बचा दस, तो दस का दस में जब गुणा करेंगे तो हो जाएगा सौ। अब देखिए सौ क्या हो गए, एक्स बच्चों को दिया गया मीन्स सौ बच्चे, यही आंसर हो जाएगा। सब बच्चों की संख्या कितनी थी, तो बच्चों की संख्या सौ, सौ बच्चे हमने लिख लिया।
तो इस तरह से आंसर लिखेंगे। यहाँ ऐसे भी आप लोग मान सकते हैं बच्चों की संख्या कितनी थी, तो हम लोग मान लेंगे माना बच्चों की संख्या बराबर एक्स, ऐसे भी लिख सकते हैं, या कुल एक्स बच्चों को दिया गया ऐसे भी मान सकते हैं, तो दोनों सही है। तो आप लोग last question, question number eight देखेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट दिया, पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य में एक स्कूल के बच्चों में कुल एक्स किलोग्राम सेब वितरित हुआ। सेब का मूल्य एम रुपए प्रति किलोग्राम था। फल व्यापारी ने राष्ट्रीय पर्व के सम्मान में दस रुपया प्रति किलोग्राम मूल्य कम लिया। सेब का कुल मूल्य दो हजार रुपए की भुगतान राशि को समीकरण द्वारा दर्शाइए। इसका को क्वेश्चन इसका नहीं सॉल्व करना है कोई, इसमें केवल समीकरण बना देना है। तो देखिए कैसे बनाएंगे। कह रहा है कुल एक्स किलोग्राम सेब वितरित हुआ, सेब का मूल्य एम रुपए प्रति किलोग्राम था, एक किलोग्राम का मूल्य एम रुपए था और एक्स किलोग्राम सेब वितरित हुआ। कह रहा है दस रुपया प्रति किलोग्राम मूल्य कम लिया। तो देखिए कैसे हम लोग बनाएंगे, लिखेंगे क्या, एक्स किलोग्राम सेब देखिए वितरित हुआ है, सेब का मूल्य एम रुपया था, तो लिखेंगे सेब की संख्या, लिखेंगे सेब की संख्या गुणे सेब का मूल्य, सेब का मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, कुल मूल्य। या कुल भुगतान कह सकते हैं। देखिए कैसे, एक सेब का देखिए मूल्य मान लीजिए ऐसे एक्स किलोग्राम सेब का मूल्य एम रुपए था, एम रुपए एक किलोग्राम का था, तो एक्स का कितना होगा, एक्स में एम का गुणा करेंगे, सेब की संख्या देखिए दिया है एक्स गुणे सेब का मूल्य दिया है एक किलोग्राम का देखिए एम रुपए, तो एक्स गुणे एम करेंगे और भुगतान कितना है, सेब का कुल मूल्य दो हजार रुपया था, तो कुल भुगतान इतना था, बराबर कितना था दो हजार रुपए। लेकिन देखिए क्या कह रहा है, दस रुपया प्रति किलोग्राम मूल्य कम हुआ, यम रुपया है यम रुपया और दस रुपया कम हुआ है, तो क्या करेंगे, यम में से दस कम कर देंगे, ऐसे दो संख्या ब्रैकेट में लिख लेंगे, तो समीकरण हमारा इस टाइप का हो गया। यही समीकरण ही केवल बनाना था, तो यही आंसर लिखेंगे। यहाँ गुणा में ऐसे भी लिख सकते हैं, x into m minus ten equal दो हजार, ये आंसर लिख लेंगे। तो बस समीकरण बनाना था, तो आज ये चैप्टर पूरा सिक्स का एफ कंप्लीट हुआ। अब अगले पार्ट में आप लोग अगला चैप्टर देखेंगे।